Hello viewers, welcome to my channel Angel Gabriel Tarots and this video made for AURRA BHATNAGAR. बहुत आ, कुछ समय पहले किसी ने मुझसे एक ये child artist हैं फ़िल्म इंडस्ट्री में तो आ, किसी ने पूछा हुआ है कि AURRA BHATNAGAR के बारे में आ, थोड़ा सा उनके बारे में उनका फ्यूचर कैसा है और फैंस जानना चाहते हैं उनके कि वो एक child artist हैं बहुत ही खूबसूरत क्यूट सी एक फीमेल एक्टर हैं इंडस्ट्री में। एंजल्स क्या मैसेज कर रहे हैं इनके लिए? प्रेजेंट मैं देखूँगी फिर फ्यूचर की तरफ देखूँगी कि इनका career कैसा है और इनकी लाइफ में आगे फ्यूचर में एक जनरल एक रीडिंग कि उनके लाइफ में आगे एंजल्स क्या मैसेज कर रहे हैं यूनिवर्स क्या मैसेज कर रही है। मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज हैं पॉजिटिव एनर्जीज हैं प्लीज़ मुझे बताएँ कि AURRA BHATNAGAR जो कि एक child artist है इंडस्ट्री में बहुत ही क्यूट सी एक एक्ट्रेस है child artist है। मैं जानना चाहूँगी कि AURRA BHATNAGAR के लिए एट प्रेजेंट क्या सिचुएशन है career वाइज अगर मैं बात करूँ तो उनके लाइफ में प्लीज़ मुझे बताएँ। इस वक्त आ, कुछ मुझे लगता है कुछ समय पहले कुछ ठीक नहीं था या तो उनकी तबीयत ख़राब थी या कुछ ऐसा आ, आ, कहीं ना कहीं उनकी जो लाइफ में पीस है वो डिस्टर्ब हुआ था। जो लाइफ में जो शांति बनी रहनी चाहिए वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हुई थी। और इनका ये भी दिख रहा है कि ये किसी चालाकी का शिकार हो रही हैं। चालाकी किसी के थ्रू हो सकती है या किसी ने कुछ किया कराया हो सकता है इनके ऊपर किया हो। तो ये एक वार्निंग कार्ड मैसेज आ रहा है एंजल्स की तरफ से कि अगर कोई काम उनका रुक रहा है या कोई हेल्थ इशू आ रहा है या career में रुकावट आ रही है या इनके पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं तो कहीं ना कहीं किसी ने कुछ किया कराया है, कोई जना चालाकी कर रहा है। इसकी वजह से इनका जो ज़िंदगी में जो पीस है, पीस ऑफ माइंड, मतलब शांति भंग हो रही है कहीं ना कहीं इनकी लाइफ में। लूसीफर एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि बहुत ही स्मूथली अपने लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स को ये सॉल्व करना जानती हैं और करना चाहती भी हैं। लाइफ की जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, मैरिज का कहीं ना कहीं इनके माइंड में एक कुछ विचार चल रहा है, कुछ फीलिंग्स मैरिज को लेकर के भी हैं, शादी के लिए भी कहीं ना कहीं इनका दिख रहा है कि ये चाहती हैं कि मेरी एक अच्छी जगह शादी हो, मेरी मैरिज लाइफ अच्छी हो, एट प्रेजेंट दिख रहा है। और इसके लिए वो बहुत कोशिश भी कर रही हैं, उसके लिए वो कुछ भी करेंगी, मतलब मेरी एटलीस्ट मेरा जो आगे जाके फ्यूचर में मैरिज लाइफ जो है वो अच्छी हो। और इनका एक ये भी है कि मेरी खुद की एक फैमिली भी हो, मतलब should have a two one और टू चिल्ड्रन ऑल्सो मतलब ये भी उनके दिमाग में प्लानिंग है, सोच है। और लेकिन क्या है कि लोग उनको कई बार पिन आउट बहुत करते हैं या उनके ऊपर ऐसा होता है ना कि व्यंग करना, बेवजह का व्यंग करना, बेवजह का उनको परेशान करना। तो ये चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है उनके लाइफ में। मैं एक बार फ्यूचर देख लेती हूँ कि यूनिवर्स क्या मैसेज कर रही है। AURRA BHATNAGAR के लिए मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जी भी मुझे बताएँ कि AURRA BHATNAGAR के लिए फ्यूचर में क्या मैसेजेस हैं, उनके साथ क्या क्या होने वाला है, प्लीज़ मुझे बताएँ। अगर मैं इस साल का केवल पूछूँ तो 2024 का ओवरऑल कि फ्यूचर में उनके साथ क्या क्या होने वाला है, प्लीज़ मुझे बताएँ। फ्यूचर में इनके साथ पेनफुल सेपरेशन का कार्ड आया हुआ है। कहीं ना कहीं इनका किसी के साथ पेनफुल सेपरेशन होने की पॉसिबिलिटी दिख रही है। मतलब ये आ, इनके घर में जो भी इनके मेल जो हैं, जो भी ब्रदर फादर मुझे नहीं मालूम कौन है, लेकिन यहाँ पे ही मैसेज आ रहा है कि वो परेशान हो जाएँगे जब पेनफुल सेपरेशन होगा। ये मेहनती बहुत हैं, लेकिन दिक्कत ये हो रही है कि आ, कहीं ना कहीं इनके लिए सिचुएशन ऐसी बनेगी कि इनका किसी से पेनफुल सेपरेशन दिख रहा है, या तो ये ENGELS, ये भी मैं इसको एक बार क्लियर कर लूँ कि ये डेथ का कार्ड क्यों आया है, क्या ये किसी पर्सन सेपरेशन दिखा रहा है या ये इन्हीं का कुछ डैमेज है, हैवी डैमेज है क्या? मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज है, पॉजिटिव एनर्जी मुझे बताएँ कि AURRA BHATNAGAR का जो डेथ का कार्ड आया है, क्या ये किसी पर्सन से, किसी घर वाले से, कोई भी इनके घर में जो होंगे मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स, उनसे पेनफुल सेपरेशन है क्या? अगर ऐसा है तो पॉजिटिव कार्ड दिखाएगा, नेगेटिव कार्ड ना समझूँगी। नहीं नहीं, ये किसी घर वाले से, किसी फैमिली फैमिली मेंबर से नहीं है। ओके, क्या किसी दोस्त से है, कोई करीबी कोई दोस्त है कोई अच्छा उनका, उससे उनका पेनफुल सेपरेशन दिखा रहा है डेथ का कार्ड? अगर ऐसा है तो पॉजिटिव कार्ड दिखाएगा, नेगेटिव कार्ड ना समझूँगी। अगेन नेगेटिव है। आ, क्योंकि ये बहुत आ, कुछ महीने पहले किसी ने मुझसे ये सवाल पूछा था कि मैं उनके बारे में बताऊं, तो ये कई बार यूनिवर्स ऐसे जवाब झटके में दे देती है कि मैं भी शॉक्ड हो जाती हूँ, लेकिन ये सच है कि कुछ ना कुछ अनहोनी होने की पॉसिबिलिटी है, बस मैं इतना ही कहूँगी। बाकी आ, इनके जो घर में जो कोई भी मेल पर्सनालिटी हैं, इनके फादर ब्रदर या जो कोई भी होंगे, इनको प्लीज़ पूरा प्रोटेक्शन दीजिए इस वक्त। ज़रूरी है कि आ, ये ज़रूरी भी है। और जो लोग इनको बहुत व्यंग करते हैं पीठ पीछे, ज़्यादा ध्यान ना दें उसकी तरफ, वो कहीं ना कहीं तकलीफ़ में उस बेवजह मतलब जो तकलीफ़ देते हैं उनकी तरफ ध्यान ना दें ऐसे लोगों से। मैं यही एडवाइस करूँगी। बाकी ये, ये ठीक नहीं आया है जो ये आया है कार्ड, और एंजल्स नेगेटिव भी दिखा रहे हैं, किसी फैमिली मेम्बर या किसी से पेनफुल सेपरेशन नहीं है। अब इसके अलावा अगर मैं जो आप नेक्स्ट जो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये किस की तरफ इशारा कर रहे हैं एंजल्स। ये पेनफुल सेपरेशन वर्ल्ड से भी दिखाता है। अब वो तो मैं नहीं पूछने जा रही कि दुनिया से ही जो है पेनफुल सेपरेशन हो जाए, तो ये मैं नहीं पूछूँगी। अब ये आपके लिए वार्निंग कार्ड है, इसको मैं यहीं पे ही स्टॉप करूँगी, क्योंकि ये ज़रूरी है कि कुछ चीज़ें <laughs> राज की राज ही बनी रहे, ज़्यादा अच्छा है। हालाँकि ठीक नहीं है, बस मैंने एक आपको इंडिकेशन दे दिया है कि इनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। जो लोग व्यंग कर रहे हैं प्लीज़ उनकी तरफ ध्यान मत दीजिए। जो पीठ पीछे पंचायत करते हैं, ये कार्ड भी देखिए जो नेगेटिव वाले आए हैं, ये बता रहे हैं कि पीठ पीछे पंचायत लोग बहुत करते हैं, सामने के कुछ कहेंगे उनके और पीठ पीछे जो है उनकी बुराइयां करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में फंसाने वाला सेकंड कार्ड दिखा रहा है कि प्रॉब्लम में ये फंस जाएंगी। तो इन सब चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि इनको अकेला मत छोड़िए किसी भी तरीके से। अगर लोग व्यंग कर रहे हैं, जस्ट सपोर्ट that child. तो I think message is very very clear from the divine energies and from the universe, from my angels. So please take precaution for that uh, beautiful uh, child. So thank you so much, thank you so much.